महंगाई भत्ता 50% होने के बाद केंद्रीय कर्मचारियों के विभिन्न भत्तों में होने वाली बढ़ोतरी के बारे में पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी कि कौन कौन से भत्ते बढ़ने वाले हैं और भत्तों की नई दरें कितनी रहेंगी, इसकी पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी। चाहे आप रेलवे कर्मचारी हों, डिफेंस कर्मचारी हों या फिर बाकी अन्य सिविल केंद्रीय कर्मचारी, सभी कर्मचारियों को मिलने वाले 40 से अधिक भत्तों में कितनी बढ़ोतरी होने वाली है, इसकी पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी। और आपको बताना चाहेंगे कि केंद्र सरकार ने जनवरी 2024 से महंगाई भत्ते में 4% की बढ़ोतरी कर दी है और इस बढ़ोतरी के बाद महंगाई भत्ता बढ़कर 50% हो गया है। तो सातवें वेतन आयोग की सिफारिशों के अनुसार 40 से अधिक ऐसे भत्ते हैं जो कि महंगाई भत्ते में बढ़ोतरी से सीधे जुड़े हुए हैं। तो जैसे ही महंगाई भत्ता 50% को पार करता है या 50% होता है, इसका फ़ायदा कर्मचारियों को 44 से ज़्यादा जो Allowances हैं उसमें मिलने वाला है। तो कौन कौन से ऐसे भत्ते हैं जो कि बढ़ने वाले हैं वो अब जान लेते हैं। तो सबसे पहले एक बात आपको बताना चाहेंगे कि विभिन्न प्रकार के जो भत्ते हैं उनको अल्फ़ाबेटिकल order में यहाँ पर जमाया गया है, तो इसलिए आपके लिए कौन सा भत्ता आप जानना चाहते हैं वो वीडियो को आगे आप जान पाएंगे। तो यहाँ पर सबसे पहला भत्ता है एरोनॉटिकल अलाउंस, जो कि डिफेंस वालों को मिलता है। तो ये अभी वर्तमान में इसकी जो दरें हैं वो 675 रुपये पर मंथ हैं। 25% की बढ़ोतरी के बाद ये 843 रुपये पर मंथ हो जाएगा। वहीं एयर वर्थीनेस सर्टिफिकेट अलाउंस जो कि फ़िलहाल 337 रुपये से लेकर 675 रुपये मिलता है, अब ये बढ़कर हो जाएगा आपका 424 रुपये से लेकर 843 रुपये। उसके बाद में एनुअल अलाउंस जो कि पहले 1500 रुपये से लेकर 2250 रुपये हर मंथ मिलता था, वो अब 1875 रुपये से लेकर 2812 रुपये पर मंथ हो जाएगा। नेक्स्ट चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस जो कि पहले 2250 रुपये हर महीने मिलता था, वो अब बढ़कर हो जाएगा 2812 रुपये। वहीं हॉस्टल सब्सिडी जो कि पहले 6750 रुपये पर महीना था, वो अब बढ़कर हो जाएगा 8437 रुपये। इसके बाद में कन्वेंस अलाउंस जो कि पहले मिलता था यहाँ पर 556 रुपये से लेकर 1680 रुपये तक, तो अब ये बढ़कर हो जाएगा 695 रुपये से लेकर 2100 रुपये। तो इसमें भी अच्छी खासी बढ़ोतरी यहाँ पर होने वाली है। उसके बाद में डेपुटेशन अलाउंस जो कि पहले यदि सेम स्टेशन पर डेपुटेशन है तो 450 रुपये पर मंथ मिलता था, और यदि आउटसाइड स्टेशन है तो ये 9000 रुपये पर मंथ मिलता था। ये अब बढ़कर हो जाएगा सेम स्टेशन पर 5625 रुपये और आउटसाइड स्टेशन पर ये हो जाएगा 11250 रुपये। उसके बाद में नेक्स्ट यहाँ पर आता है डिटैचमेंट अलाउंस जो कि पहले यहाँ पर आपको दिया जा रहा था 473 रुपये से लेकर 900 रुपये पर मंथ के हिसाब से। अब ये आपका बढ़कर हो जाएगा 591 रुपये से लेकर 1125 रुपये, जो कि लेवल 6, 7 और 8 में काम करने वाले कर्मचारियों को दिया जाता है। उसके बाद में नेशनल हॉलीडे अलाउंस यानी कि आपका NH, जो कि लेवल 3 से लेकर 5 तक आने वाले कर्मचारियों को 477 रुपये पर मंथ मिलता था, तो उनका बढ़कर हो जाएगा 596 रुपये पर डे। वहीं लेवल 6 और लेवल 8 वालों को पहले ये मिलता था 630 रुपये पर डे, तो ये अब उनका बढ़कर हो जाएगा 787 रुपये पर डे के हिसाब से। फिर लैंग्वेज अलाउंस जो कि पहले 1350 रुपये से लेकर 2025 रुपये मिलता था, अब वो बढ़कर हो जाएगा 1687 रुपये से लेकर 2781 रुपये पर मंथ के हिसाब से। पोस्ट ग्रेजुएट अलाउंस जो कि पहले 1500 रुपये से लेकर 2250 रुपये मिलता था अलग अलग लेवल के हिसाब से, तो 25% की बढ़ोतरी के बाद अब इसकी जो रेंज है वो रहेगी 1875 रुपये से लेकर 2812 रुपये। नेक्स्ट यहाँ पर आता है स्प्लिट ड्यूटी अलाउंस जो कि 450 रुपये पर मंथ मिलता था, ये अब बढ़कर हो जाएगा 562 रुपये। उसके बाद में जब नेक्स्ट यहाँ पर हम देखते हैं जो कि है HPCA PCA, जो कि हॉस्पिटल पेशेंट केयर अलाउंस है, जो कि risk and hardship pay matrix की सेल R1 H3 के आधार पर मिलता था, जो कि लेवल 9 और उससे ऊपर वालों को मिलता था ये 5300 रुपये पर मंथ, और लेवल 8 और उससे नीचे वालों को मिलता था ये 4100 रुपये। तो 25% की बढ़ोतरी के बाद लेवल 9 और उससे ऊपर वालों के लिए ये हो जाएगा 6625 रुपये। वहीं लेवल 8 और उससे नीचे वालों के लिए अब मिलेगा ये 5125 रुपये। नेक्स्ट हाउस रेंट अलाउंस जो कि आपको पहले बताया हुआ है, इसमें भी अब ये बढ़कर हो जाएगा 30%, 20% और 10% आपकी बेसिक पे का। नर्सिंग अलाउंस की बात करते हैं जो कि पहले 7200 रुपये पर मंथ मिलता था, 25% की बढ़ोतरी के बाद ये अब हो चुका है आपका 9000 रुपये पर मंथ। नेक्स्ट यहाँ पर आपका आता है प्रोफेशनल अपडेट अलाउंस जो कि पहले 22,500 रुपये से लेकर 67,500 रुपये पर मंथ मिलता था, 25% की बढ़ोतरी के बाद ये आपका हो जाएगा 28,125 रुपये से लेकर 84,375 रुपये पर मंथ के हिसाब से। क्वालिफिकेशन अलाउंस जो कि पहले 630 रुपये से लेकर 3600 रुपये पर मंथ मिलता था, 25% की बढ़ोतरी के बाद ये अब हो जाएगा 787.5 से लेकर 4500 रुपये पर मंथ। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से हमारा अनुरोध है, यदि आपको जानकारी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, आपके दोस्तों के साथ में ज़रूर शेयर करें और कोई कमेंट है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। उसके बाद में क्वालिफिकेशन पे की बात करते हैं, जो कि पहले 405 रुपये से लेकर 945 रुपये पर मंथ था, अब ये बढ़कर आपका हो गया 506 रुपये से लेकर 1181 रुपये per month. Holiday monetary compensation जो कि पहले 150 रुपये से लेकर 200 रुपये पर डे था, 25% की बढ़ोतरी के बाद आपका अब ये हो चुका है 187 रुपये से लेकर 250 रुपये पर हॉलीडे के हिसाब से। फिर unit certificate and charge certificate allowance जो कि पहले 337 रुपये से लेकर 675 रुपये और 675 रुपये से लेकर 1215 रुपये था, तो अब आपका ये बढ़कर हो गया है 421 रुपये से लेकर 1518 रुपये पर मंथ के हिसाब से। फिर बात आती है यहाँ पर डेली अलाउंस की, जिसके बारे में भी आपको पहले बताया गया है कि जो आपका होटल बिल है वो अब बढ़कर 5062 रुपये से लेकर 9300 रुपये पर डे हो गया है। वहीं जो टैक्सी है उसकी भी जो रेट है वो बढ़ा दी गई, इसके बारे में अलग से एक वीडियो डाला हुआ है जिसे आप ज़रूर देखें। वहीं बात आती है खाने की, तो अब वो भी 25% बढ़कर बढ़ गया है और बढ़कर 526 रुपये से लेकर 1500 रुपये पर डे के हिसाब से केंद्रीय कर्मचारियों को दिया जाएगा। डेली अलाउंस के बारे में चैनल पर अलग से वीडियो डाला हुआ है, उसे आप ज़रूर देखें। उसके बाद में बात आती है यहाँ पर TA on transfer, तो ये पहले 12 रुपये से लेकर 50 रुपये पर किलोमीटर था, अब ये बढ़कर 15 रुपये से 62 रुपये पर किलोमीटर हो गया है। वहीं ब्रीफ केस अलाउंस ये भी बढ़ गया है, पहले ये 3,500 रुपये से लेकर 10,000 रुपये वंस इन 3 ईयर्स था, तो अब ये बढ़कर 4,375 रुपये से 12,500 रुपये वंस इन 3 ईयर्स हो चुका है। वहीं कैंटीन अलाउंस जो कि पहले मिलता था 350 रुपये से लेकर 700 रुपये के बीच, अब ये आपका बढ़कर हो गया है 375 रुपये से लेकर 875 रुपये। तो लेवल के हिसाब से आपका जो भी कैंटीन अलाउंस है उसमें 25% की बढ़ोतरी कर दी गई है। मैसिंग अलाउंस जो कि पहले 300 रुपये पर डे था, अब वो बढ़कर हो गया 375 रुपये per day. Nuclear research plant support allowance जो कि पहले मिलता था 480 रुपये से लेकर 660 रुपये, अब ये आपका बढ़कर हो गया है 600 रुपये से लेकर 825 रुपये पर मंथ। नेक्स्ट यहाँ पर आता है आपका पार्लियामेंट असिस्टेंस अलाउंस जो कि पहले 1200 रुपये से लेकर 1500 रुपये पर मंथ था, अब ये बढ़कर आपका 1500 रुपये से लेकर 1875 रुपये पर मंथ यहाँ पर हो चुका है। फिर स्पेशलिस्ट अलाउंस जो कि पहले 2400 रुपये से लेकर 3000 रुपये पर मंथ था, अब ये बढ़कर हो गया 3000 रुपये से लेकर 3750 रुपये per month. Special allowance for child care for women with disabilities जो कि उन्हें पहले 3000 रुपये मिलता था, अब ये बढ़कर हो गया है 3750 रुपये।
dress allowance, इसके बारे में आपको अलग से एक वीडियो डाला जाएगा कि हर एक लेवल के हिसाब से कितना मिलेगा, लेकिन फ़िलहाल आपको बताना चाहेंगे कि ये 5,000 रुपये से लेकर 20,000 रुपये पर मंथ था, जो कि 25% बढ़ गया है और बढ़कर ये आपका अब मिलेगा 6,250 रुपये से लेकर 25,000 रुपये पर एनम के हिसाब से। फिर आती है कंपोजिट पर्सनल मेंटेनेंस अलाउंस, जो कि 158 रुपये से लेकर 450 रुपये पर मंथ था, ये आपका अब बढ़कर हो गया 197 रुपये से लेकर 562 रुपये पर मंथ। फिर टेरिटोरियल आर्मी अलाउंस, जो कि 1,000 रुपये से लेकर 2,000 रुपये पर मंथ था, 25% बढ़कर यह हो गया 1250 रुपये से लेकर 2,500 रुपये पर मंथ। रिफ्रेशमेंट अलाउंस, जो कि 450 रुपये पर डे था, 25% बढ़ोतरी के बाद ये हो गया 675 रुपये पर मंथ। तो उसके बाद में बात आती है risk and hardship allowance, जो कि रेलवे के ट्रैक मेंटेनेंस को दिया जाता है और ये दिया जाता है risk and hardship pay matrix की सेल के आधार पर, सेल नंबर R3H2 के आधार पर, जो कि लेवल 9 और उससे ऊपर वालों को दिया जाता था ये पहले 3,400 रुपये पर मंथ, तो उनका बढ़कर हो गया 4,250 रुपये पर मंथ। वहीं लेवल 8 और उससे नीचे वालों को ये मिलता था 2,700 रुपये पर मंथ, अब ये बढ़कर हो गया 3,375 रुपये पर मंथ। उसके बाद में स्पेशल ट्रेन कंट्रोलर्स अलाउंस, जो कि 5,000 रुपये पर मंथ था, अब ये बढ़कर हो गया 6,250 रुपये पर मंथ। उसके बाद में कंसल्टेंट अटेंडेंस अलाउंस, जो कि 6,750 रुपये पर मंथ था, अब ये आपका बढ़कर हो गया है 8,437 रुपये पर मंथ। नेक्स्ट बात करते हैं पर सियाचिन अलाउंस की, जो कि लेवल 9 और उससे ऊपर वालों को पहले मिलता था 42,500 रुपये, अब ये बढ़कर हो गया 53,125 रुपये। वहीं लेवल 8 और उससे नीचे वालों को पहले ये मिलता था 30,000 रुपये, अब ये उनका बढ़कर हो गया है 37,500 रुपये पर मंथ। उसके बाद में फ्लाइंग अलाउंस की बात करते हैं, जो कि R1H1 cell के हिसाब से मिलता है। तो जो लेवल 9 और उससे ऊपर वाले हैं उनके लिए 25,000 रुपये पर मंथ था, जो कि अब उनके लिए बढ़कर हो गया है 31,250 रुपये पर मंथ। वहीं लेवल 8 और उससे नीचे वालों को पहले ये मिलता था 17,300 रुपये, अब ये बढ़कर हो गया है 21,625 रुपये पर मंथ। फिर अगली बात करते हैं यहाँ पर highly active field area allowance, जो कि R1H2 cell के आधार पर मिलता था, जो कि लेवल 9 और उससे ऊपर वालों को मिलता था 16,900 रुपये पर मंथ, उनका अब बढ़कर हो गया है 21,125 रुपये। लेवल 8 और उससे नीचे वालों को पहले ये मिलता था 9,700 रुपये, अब ये बढ़कर हो गया 12,125 रुपये पर मंथ। वहीं test pilot and flight test engineer allowance, जो कि R1H3 cell के आधार पर मिलता था और लेवल 9 और उससे ऊपर वालों के लिए 5,300 रुपये मिलता, जो कि ये बढ़कर हो गया है 6,625 रुपये। वहीं लेवल 8 और उससे नीचे वालों के लिए पहले ही 4,100 रुपये था, अब ये बढ़कर हो गया है 5,125 रुपये Per month. उसके बाद में फील्ड एरिया अलाउंस जो कि R2H2 cell के आधार पर मिलता था लेवल 9 और उससे ऊपर वालों के लिए 10,500 रुपये, जो कि अब बढ़कर हो गया है 13,125 रुपये। लेवल 8 और उससे नीचे वालों को पहले ही मिलता था 6,000 रुपये, तो अब बढ़कर हो गया है उनका ये 7,500 रुपये per month. High altitude allowance की बात करते हैं जो कि R3H1 cell के आधार पर मिलता लेवल 9 और उससे ऊपर वालों के लिए 5,300 रुपये पर मंथ, बढ़कर उनका हो गया है अब 6,625 रुपये पर मंथ। लेवल 8 और उससे नीचे वालों को मिलता है ये 4,100 रुपये, जो कि अब बढ़कर हो गया है 5,125 रुपये पर मंथ। उसके बाद में हाई एल्टीट्यूड अलाउंस कैटेगरी 1 जो कि दिया जाता है R3H2 cell के आधार पर, जो कि पहले लेवल 9 और उससे ऊपर वालों को मिलता था ये 3,400 रुपये पर मंथ, जो कि अब बढ़कर हो गया 4,250 रुपये पर मंथ। वहीं लेवल 9 और उससे नीचे वालों को पहले ये मिलता था 2,700 रुपये पर मंथ, जो कि अब बढ़कर हो गया 3,375 रुपये पर मंथ। फिर बात आती है टफ लोकेशन अलाउंस की, जो कि R3H3 SL के आधार पर मिलता था, जो कि लेवल 9 और उससे ऊपर वालों को 1,200 रुपये, अब बढ़कर हो गया ये 1,500 रुपये। वहीं लेवल 8 और उससे नीचे वालों को पहले ये मिलता था 1,000 रुपये और अब मिलेगा ये 1,250 रुपये। तो ये 40 से अधिक लगभग 43 ऐसे अलाउंसेस हैं जो कि महंगाई भत्ते से सीधे जुड़े हुए थे और अब महंगाई भत्ता 50% होने के बाद इनमें भी 25% की बढ़ोतरी हो गई है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी सभी केंद्रीय कर्मचारियों के लिए। उम्मीद करते हैं जानकारी आपको जरूर पसंद आई होगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें आपके दोस्तों के साथ।